Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ सब लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। अभी आज है फ्राइडे और अभी बज रहे हैं एक बज चुके हैं, एक पाँच हो गए हैं। आ, सारे काम हो चुके हैं, बच्चे लोग स्कूल चले गए हैं, हस्बैंड ऑफिस चले गए हैं। सारा काम आज करने के बाद मतलब सारे बर्तन धो लिए, घर को सही कर लिया, झाड़ू पोछा सब कुछ हो गया। अब मैं ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ इस टाइम से आज। और मौसम आपको दिखाऊं तो सुबह धूप हुई थी तो अभी थोड़े थोड़े बादल लगे हैं। सुबह धूप हो गई थी अच्छी खासी, तो मैंने कपड़े भी धो करके छत पर डाल रखे हैं, लेकिन अभी बादल लग रहा है। एक दो घंटे बाद उठा उतार लाऊंगी, सूख जाएंगे तब तक, क्योंकि फैला करके तब मैंने पोछा वगैरह लगाया था तो सूख जाएंगे आराम से एक दो घंटे में। तो अभी शुरू करते हैं आज का ब्लॉग और बाकी के जो काम है वो निपटा लेती हूँ, फिर आपसे बात करती हूँ।
तो बस देखिए यहाँ पे घी बन चुका था और बस यहीं पे गैस को मैंने किया बंद और इसके बाद से तब तक आ गया था मेरा पार्सल। तो बस इसी को ओपन कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने बताया था आपको एक दो व्लॉग पहले कि कुछ होम डेकोर के आइटम्स मैंने ऑर्डर किए हैं, तो एक दो चीज़ें आई हैं आज। इसके अलावा दो तीन चीज़ें और हैं, वो आएंगी तब आपको दिखाऊंगी। और मैं इसलिए अनबॉक्स कर लेती हूँ तुरंत के तुरंत ना, क्योंकि मीशो से कभी-कभी होता है प्रॉब्लम हो जाती है, तो इसमें तो नहीं कोई प्रॉब्लम हुई है ना। बेसिकली एक वॉल डेकोर आइटम है ग्यारह पीसेस का, और इसको बस इसमें पीछे स्टिकर दिया हुआ रहता है, उसको बस वॉल पे हमें स्टिक करना होगा। और ये मैंने मंगाया था फ्रिज का कवर, अंदर के लिए तो है जो शीट्स होती हैं, लेकिन ये ऊपर का जो है ख़राब हो गया था, फट गया था, तो मैंने इसको मंगाया था, लेकिन ये ना बहुत गंदा सा स्मेल कर रहा था और ऊपर से गंदा भी था, तो इसको मैंने रिटर्न के लिए डाल दिया है। और यहाँ पे देखिए ये है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है
और साथ ही बहुत ही अच्छी पैकेजिंग में मुझे रिसीव हुआ, कहीं से कोई मतलब इसमें टूटा फूटा कुछ भी पीस नहीं रिसीव हुआ है। तो जब मैं इसको लगाऊंगी घर में तब आपके साथ शेयर करूंगी कि मैं इसको कैसे लगाने वाली हूँ। तो बस इसमें पीछे सारे सब में इस तरह से डबल साइडेड टेप्स दिए हुए हैं, बस इसका पेपर रिमूव करना और वॉल पे लगा देना है। और बस देखिए इन सबको वापस से मैंने पैक करके रख दिया कि बाकी की चीज़ें जब आएंगी तब एक साथ करूँगी सारा चीज़ जो भी है। और बस यहाँ पे घी थोड़ा सा हो गया था ठंडा, तो मैंने इसको भर दिया डब्बे में, क्योंकि फिर काम में लग जाओ ना तो फिर भूल जाऊंगी, मतलब मेरे साथ ये प्रॉब्लम है, मैं भुलक्कड़ बहुत ज़्यादा हूँ। तो था हल्का हल्का गर्म था, इसीलिए पूरी तरह मैंने बंद नहीं किया था, और ऊपर से स्टील के डब्बे में भरना था इसलिए मैंने भर के रख दिया। और बर्तन वगैरह जो हैं उसको भिगो करके वापस से आ गई हूँ रूम में मैं। और आज मुझे ये सारे वार्डरोब सही करने हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा तूफ़ान मचा दिया था बच्चों ने।
मतलब मेरे भी कपड़े ये लोग निकाल निकाल करके ज़्यादातर ना दक्षिता क्या करती है, दुपट्टे वगैरह जो भी मतलब तह करके मैं रखती हूँ वो निकाल करके साड़ी उसका लपेटेगी, कभी ऐसे दुल्हन बन के घूमेगी और पूरा फिर ऐसे ही ठूंस देती है एक तरह से कहें तो। तो बस अभी तो बस आरुष का सारा कुछ मैंने निकाला और अभी यूनिफॉर्म मिला नहीं है स्कूल से आरुष को, तो वो अपना मतलब जो डेली का जा रहा है स्कूल तो यही सारे कपड़े पहन के जा रहा है। तो उसकी भी आदत क्या हुई है, निकाल रहा है, पहन रहा है, फिर ऐसे ही ठूंस दे रहा है। तो बस मैं धो धो करके ऐसे रखते गई थी और इसके अलावा और भी कपड़े हैं तो वो ऐसे इधर उधर टांग रखे हैं उसने। तो जब यूनिफॉर्म मिल जाएगा और वो सब बंद हो जाएगा, मतलब ये सब पहन करके जाना, तब इन सबको अच्छे से सहेजूँगी। और बस देखिए आरुष का मैंने सेट कर दिया अच्छे से। इसके बाद से आ, मैंने अपने भी सारे कपड़े जो हैं निकाल करके अच्छे से फोल्ड किए हैं सारे के सारे और अच्छे से अरेंज करके रख दिए हैं अलमारी में। इसके अलावा सबसे नीचे जो है सेक्शन वह बेडशीट वाला है, वहाँ पे मैं सारी बेडशीट वगैरह रखती हूँ, सोफ़े का कवर वगैरह रखती हूँ, तो वही सारा कुछ है। और बस यहाँ पे चली गई थी लाइट, तो बैक साइड से ना अच्छे से मतलब वीडियो आ नहीं रही थी, बिल्कुल ब्लैक ब्लैक सा आ रहा था, तो इस वजह से मैंने इधर से कुछ हिस्सा शूट किया है। और बस यहाँ पे होता है काम ख़त्म। बेडशीट वगैरह भी मैंने फ़ोल्ड ही थी, बस उसको अच्छे से अरेंज कर लिया। और ये देखिए अभी कुछ ऐसा लग रहा है, लेकिन ये ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, एक हफ्ते में फिर से इसमें तूफान सा आ जाएगा और उसको फिर से मुझे सही ही करना पड़ेगा। तो खैर देखिए ये सारा काम हो गया था और बज गए थे करीब करीब ढाई और बस छत पे आ गई थी मैं, सारे कपड़े सूख चुके थे, तो बस मैंने सोचा कि उतार लेती हूँ। देखिए आपको उस साइड से नहीं लगा होगा बादल लगे हैं, लेकिन इस साइड से देखिए कितने घने बादल लगे हुए हैं और बारिश भी हुई थी थोड़ी बहुत, बहुत ज़्यादा नहीं हुई थी पर हाँ हुई थी बारिश, तो अच्छा था टाइम से मैं उतार लाई थी। बस इसके बाद से 10-15 मिनट के लिए मैं लेट गई थी क्योंकि बैठे बैठे ना कमर अकड़ गई थी। और अभी हो गया था स्कूल से लाने का टाइम बच्चों को, तो बस वही बालों में मैंने कंघी नहीं करी थी, ऐसे ही सुबह से थी, बस स्क्रंची लगा लेती हूँ, ऐसे ही पूरे दिन मैं घूमती रहती हूँ। तो बस वही मैं देख रही थी, हल्की हल्की बूंदें पड़ रही थी, तो छतरी लेकर के तो आई थी स्कूल, लेकिन स्कूल में आते ही देखिए कितनी तगड़ी वाली फिर धूप हो गई है और इसके बाद से फिर थोड़ी देर बाद बारिश भी आ गई थी। तो खैर अम्ब्रेला लेके तो मैं गई ही थी, तो घर तो आ गई थी और सारे सामान भी जो बाहर से लाने होते हैं वो सब ले कर के आई थी। और ले कर के आते ही सबसे पहले मैंने गीज़र ऑन किया और बस पाँच मिनट ही चला होगा, उसके बाद से फिर लाइट चली गई थी। इस टाइम लाइट नहीं थी, लेकिन दक्षिता को ना हेयर वॉश करना था, तो इस वजह से आ, मैंने इस टाइम आज इसको नहलाया, क्योंकि बाल इसके थोड़े से हैं लंबे, तो मॉर्निंग में ना सूखते नहीं हैं, ड्रायर यूज़ करना पड़ जाता है। और मैं नहीं चाहती हूँ कि अभी से ड्रायर यूज़ करूँ, नहीं तो वो बाल फिर ख़राब हो जाएंगे अभी से।
तो बस अभी देखिए नहाई है वो, तो इसीलिए मैंने सोचा आज इसी टाइम इसको दूध दे देती हूँ। वैसे इस टाइम कोई फ्रूट वगैरह खाती है, तो अभी मैंने सोचा पहले दूध गर्म करके दे दूँ तो थोड़ा बॉडी में गर्मी आ जाएगी, क्योंकि बेंगलोर का मौसम ऐसा है ना कि सर्द गर्म वाला कह सकते हैं, इस टाइम ऐसा चल रहा है, मतलब धूप हो रही है तो गर्मी हो रही है, बारिश हो रही है तो ठंड सी लगने लग रही है। तो इसी वजह से मैंने सोचा पहले दूध दे देती हूँ। तो खैर देखिए दूध जब तक गर्म होता है तब तक ये सारे बाहर से जो मैं सामान लेकर के आई थी, थोड़ा गंदा सा लग रहा था, बाहर से पन्नी जो होती है दूध वगैरह की थैली वगैरह, वो थोड़ा गंदा सा लग रहा था, पता नहीं क्यों। मैंने कुछ सब्जियां ली थी, सब्जियों में थोड़ा बहुत होता है ना मिट्टी जैसा, तो इसीलिए इन सबको पानी से मैंने अच्छे से धो दिया था, ताकि जब यूज़ करना हो तो होता है ना कि मतलब अगर दूध पलट रहे हैं तो कहीं मिट्टी के कण ना उसमें आ जाएं, तो इस वजह से इन सबको मैंने एक बार अच्छे से धो के रख दिया। और मेरे यहाँ पे इन सब चीज़ों की ज़िम्मेदारी भी मेरी ही है कि घर में क्या आएगा, क्या नहीं आएगा, कितना आएगा, कब आएगा, सब कुछ मैं ही देखती हूँ। हस्बैंड को बस ये रहता है वो पैसे दे देते हैं, लेकिन हर एक काम जो है मुझे ही करना पड़ता है, घर का बाहर का सब कुछ। बाहर से कुछ भी लाना हुआ, कभी भी लाना हुआ, वो मुझे ही दौड़ के जाना पड़ता है। तो मैं सोचती हूँ जब स्कूल से आती हूँ या फिर मॉर्निंग में छोड़ करके आती हूँ, तब जो जो मेरे बाहर वाले काम होते हैं मैं मोस्टली करते आती हूँ।
और इस तरह से सारी चीज़ें करती हूँ, तभी मेरे काम घर के बाहर के सब कुछ आसानी से Manage हो पाते हैं। और बस फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे दक्षिता को दूध देने के बाद उसने फिर बोला कि मम्मा एक एप्पल भी कट करके दे दो, उसको भूख लगी थी। तो उसको मैंने पहले एप्पल कट करके दिया। और जब दक्षिता को लेकर के आई थी स्कूल से, तभी मैंने दाल भिगो दिया था धो करके, अरहर की दाल। और साथ में अब जो है मैंने सब्जियां कट करी, उसको एप्पल देने के बाद वो अपना आराम से टीवी देखते हुए खा रही है। आरुष नीचे खेलता है क्रिकेट इस टाइम पे, चाहे फ्रेंड्स के साथ चला जाता है कहीं बाहर ही खेलने। तो अभी वो अकेले है तो शांति से और आसानी से मैं अपने काम कर पा रही हूँ, नहीं तो दोनों बहुत लड़ते रहते हैं। तो बस यहाँ पे देखिए दाल धुली हुई थी, सारी सब्जियाँ, सब्जियों में बहुत ज़्यादा कुछ नहीं डालती हूँ मैं सांभर में। आज मैंने डाला था भिंडी, बैंगन, साथ में लौकी और प्याज टमाटर, बस यही इतनी चीज़ें थी। इसको मैंने चढ़ा दिया सांभर मसाला, नमक और हल्दी पाउडर डाल करके। मिर्ची पाउडर नहीं मैंने डाला है क्योंकि तीखा हो जाता है तो उसको खाने में दिक्कत होती है बच्चों को। तो बस, और एक तरफ जब तक चार पाँच सीटी लगेगी तब तक मैंने पानी थोड़ा सा गर्म करके इसमें इमली भिगो दिया है ताकि ये आराम से फूल जाए। और अब सांभर में बस ये रहेगा ना, ड्रम स्टिक काट करके डालना रहेगा और साथ में तड़का लगाना रहेगा। बस देखिए यहाँ पे आ गई हूँ छत पर चेंज करके, क्योंकि कुर्ते में लग गया था टमाटो का पल्प और साथ में हल्दी, तो मैंने चेंज ही कर दिया कि कहीं कुछ और ना लग जाए, क्योंकि वाइट कलर का प्रिंट है और अभी उसको मैंने नया ही लिया भी था, तो इतनी जल्दी ख़राब हो जाता है तो अच्छा नहीं लगता है। और बस यहाँ पे कर रही हूँ मैं वॉक, और पीछे पीछे मेरे दक्षिता मैडम जी भी घूम रही हैं। मतलब इसी वजह से मैं ज़्यादा वॉक नहीं कर पाती हूँ कि मतलब जब तक घूमूंगी तब तक ये पीछे पीछे मतलब कभी दौड़ाएगी, कभी घूमेगी, कभी कुछ करेगी, ऐसे ही इसका चलता रहता है।
तो खैर करीब करीब दस पंद्रह मिनट मैंने वॉक किया, इसके बाद से आगे नीचे नीचे आई मैंने सबसे पहले करी पूजा, क्योंकि पूजा का टाइम हो गया था शाम का, तो मैंने सोचा पहले पूजा कर लेते हैं, इसके बाद से बाकी के काम करेंगे। और बाहर का देखिए मतलब कितना गुलाबी गुलाबी सा व्यू लग रहा है, मतलब एकदम लाल लाल सा हो गया था आसमान इस टाइम पे। तो खैर पूजा करी मैंने शाम वाली, और इसके बाद से देखिए आ गई हूँ किचन में। सांभर हो गया है और इसमें मैंने ड्रम स्टिक वगैरह डाल करके एक सीटी लगा दी थी, बस तड़का लगाना बाकी है। और यहाँ पे एक तरफ मैंने रखा है दूध और साथ में मूंगफली यहाँ पे रोस्ट कर रही हूँ, क्योंकि मेरा मन हो रहा था कॉफ़ी पीने का। मतलब मौसम यहाँ पे ऐसा होता है ना, बिल्कुल अचानक से मन करता है पीने का। तो यहाँ पे देखिए दूध में उबाला गया और मेरी कॉफ़ी इंस्टेंट वाली बनती है, झटपट वाली। बस कप में चीनी और कॉफ़ी पाउडर डालती हूँ और ऊपर से डाल देती हूँ बिल्कुल गरम गरम दूध, हम मेरी कॉफ़ी बन के हो जाती है तैयार। तो बस देखिए कॉफ़ी वगैरह पीने के बाद यहाँ पे मैं बैठ गई थी दक्षिता का होमवर्क वगैरह जो स्कूल से मिला था वो सब कराने, और साथ में ये जो कपड़े उतार करके लाई थी छत पर से, उस टाइम मतलब चली गई थी स्कूल थोड़ी देर लेटने के बाद, तो टाइम नहीं लगा था। तो बस वो अपना लिख रही थी, मैं बताते जा रही थी क्या क्या करना है, और साथ के साथ मैंने सारे कपड़े जो उतार के ले आई थी वो सारे मैंने साथ के साथ फोल्ड भी कर लिए, क्योंकि अगर ऐसे छोड़ दो ना तो फिर वो अगले दिन के लिए हो जाता है। तो यहाँ पे भी करीब करीब मैं आधे घंटे इसके साथ बैठी थी। किचन के आधे से ज़्यादा काम तो हो ही चुके थे, तो बहुत ज़्यादा मतलब एक होता है ना टाइम से काम होते हैं तो tension फ्री हो जाते हैं। और बस यहाँ पे देखिए आ गई हूँ वापस से किचन में। मूंगफली ठंडी हो गई थी तो उसका मैंने छिलका उतार करके इसकी चटनी बनाई। बस मूंगफली, हरा धनिया, हरी मिर्च, लहसुन, नमक, बस यही डाला था। और इसमें भी बस वही सरसों और साथ में करी पत्ते का तड़का लगा दूंगी और सेम यही तड़का चला जाएगा सांभर में भी। सांभर में दो चीज़ें एक्स्ट्रा कर देते हैं बस, लाल मिर्च और हींग, बस ये दो चीज़ें उसमें एक्स्ट्रा हो जाती हैं। तो बस यहाँ पे इडली का बैटर जो है मैंने निकाल लिया है बाउल में, और यहाँ पे पैकेट वाला इजीली मिल जाता है तो मैं मिक्सर में नहीं पीसती हूँ, भिगाने पीसने का झंझट नहीं रहता है। यहाँ पे इजीली हाफ के जी का, वन के जी का बैटर इजीली अवेलेबल होता है, तो जब भी बनाना होता है बस वही ख़रीद के लाती हूँ और बन जाता है। और एक पैकेट में हमारा हाफ़ के जी का जो आता है उसमें सबका आराम से हो जाता है, दो चार बच भी जाते हैं तो अगले दिन चलते हैं। तो बस यहाँ पे देखिए इडली मैंने चढ़ा दी है और यही जो है मैंने इस बार इस साइज़ का लिया है। उस वाले में पंद्रह सोलह इडली बन जाती थी, लेकिन इस वाले में क्या है तेरह इडली बन रही है। बहुत ज़्यादा बड़ा लेने का कोई सेंस नहीं बनता, वो वाला बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया था, तो एक रीज़न ये भी था चेंज करने का, और साथ में ख़राब भी हो गया था, करीब पंद्रह बीस साल पुराना था वो। तो खैर बस यहाँ पे देखिए मैंने सांभर में तड़का लगा दिया है, साथ में जो चटनी बनाई थी मूंगफली धनिए की, उसमें भी तड़का लगा दिया है। और बस ये सारा काम होने के बाद रसोई को थोड़ा सा साफ़ किया और यहाँ पे इडली भी ऑलमोस्ट हो चुकी थी। मतलब बीच बीच में मैं इधर उधर अपने और भी काम छोटे छोटे निपटाती रहती हूँ, लेकिन व्लॉग में होता है ना, हर एक चीज़ अगर इंक्लूड करने लगो तो फिर व्लॉग बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है। तो बस कुछ कुछ चीज़ें जो हैं मैं ऐसे ही निपटाती रहती हूँ बीच बीच में।
और बस यहाँ पे देखिए सारा काम जो हो गया था तो मैंने इडली को अनमोल्ड किया, साथ में जितने बर्तन निकले थे अभी तक मैंने धो दिए थे और अब बना रही हूँ नॉर्मल पेपर डोसा,
क्योंकि आरुष को डोसा ज़्यादा पसंद है इडली के मुकाबले, तो बस वो बिना डोसे के नहीं उसका खाना उतरता है गले से। तो बस यहाँ पे डोसा मैंने नॉर्मल पेपर डोसा बनाया था और बटर लगाया था आज के डोसे में। ऐसे घी वाला डोसा भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और ये हमारी आज के डिनर की थाली। और बस खाना वाना खाने के बाद मैंने किया किचन को क्लीन, क्योंकि पानी ख़त्म हो गया था, पानी आया तब मैंने ये सारे काम किए थे। और बस चलिए फ्रेंड्स, इस ब्लॉग में इतना ही, इधर ही एंड करती हूँ इस वीडियो को। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.